उनकी विराजमान होने के साथ साथ मंदिर के पट खोलने की तेयारी है। देश की जनता को उनकी दर्शन करने का सुभागे प्राप्त होने वाला है। उन्होंने कहा कि मैं दूसरी बार हर्दा आया हूँ, पहली बार भागवत कथा के लिए आया हूँ। इस बार नानी बाई का माईरो प्रिसंग पर अध्यात्मिक सत्संग करने का मौका मिला है गौरत लभे की हर्दा में 29 सितंबर से 1 औक्टूबर तक क्रेशी मंतरी कमल पटेल के द्वारा कथा का अयूजन किया गया था इस दुरान तीनों दिनों तक कथा वाचिका जया किशोरी ने नानी बाई का माईरो प्रिसंग पर अध्यात्मिक गंगा बाहई शुश्री चया की शोरी ने वीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि मैंने आयूध्या में कथा की थी मैंने कहा की था कि सजादो घर को गुलशन सा अवद में राम आए है सजादो घर को गुलशन सा अवद में राम आए है तो बस आप इंतजार है कि हम भी दर्शन करने जाए क्योंकि जब हमने पहले कथा करी थी तब हमें मौका नहीं मिला क्योंकि तब भगवान टेंट में थे तो आप धूम धाम से सभी भव्य मंदिन में दर्शन करने जाएंगे तो हमें भी इंतजार है उस समय का कि जैसे ही दर झाल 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 झाल